वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एससीएस में। और ये है हमारी वर्ल्ड ज्योग्राफी क्लास जिसमें हम पढ़ रहे हैं महाद्वीपों को। और ये जो आज हम महाद्वीप पढ़ेंगे वो है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया का इससे पहले भी हम कुछ हिस्सा देख चुके हैं जिसमें हमने ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख पर्वत जैसे ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, सबसे लंबी नदी, वनस्पति इत्यादि की बात करी। आज हम साथियों आगे बढ़ेंगे और आज हम देखेंगे ऑस्ट्रेलिया के इंपॉर्टेंट जो डेजर्ट हैं, जो रेगिस्तान हैं, उनकी आज बात होगी साथियों, ठीक है। तो पहले थोड़ा सा पढ़ लेते हैं फिर आगे बढ़ेंगे। चलो देखो, सबसे बढ़िया बात यह है इस लेक्चर की कि पूरा का पूरा जो है मैप बेस है, तो मैप से आपको अच्छे समझ में आएगा, ये प्रॉपर आप अच्छे से इसको समझ पाएंगे। देखो ऑस्ट्रेलिया की अगर हम बात करें साथियों तो ऑस्ट्रेलिया विश्व का सबसे शुष्क महाद्वीप है, ध्यान रखना। इतना ज़्यादा शुष्क महाद्वीप दुनिया में कोई नहीं है जितना ऑस्ट्रेलिया है, इसीलिए ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश भी कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट विक्टोरियन रेगिस्तान ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान है, तो पहला फैक्ट तो यही हो गया। आपसे पूछेगा ग्रेट विक्टोरियन जो रेगिस्तान है वो कहाँ पर है, ऑस्ट्रेलिया में है, या फिर ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान बताइए, तो फिर आप आंसर करिएगा ग्रेट विक्टोरियन। अब एक्चुअल में जो ग्रेट विक्टोरियन डेजर्ट है ये ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा है, लेकिन ग्रेट विक्टोरियन डेजर्ट के आसपास भी आपको और बहुत सारे डेजर्ट देखने को मिलेंगे। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे अगर आप यहाँ पर देखो तो ये आपको दिखेगा सिम्पसन डेजर्ट, है ना, या ये, ये मिलेगा आपको तनामी, यहाँ पे मिलेगा ग्रेट सैंडी, ये है गिब्सन और नीचे आपको मिलेगा ग्रेट विक्टोरियन। हालांकि इन सभी में जो सबसे बड़ा है वो ग्रेट विक्टोरियन है, लेकिन ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप ध्यान दो तो ये पाओगे कि ये जितने भी डेजर्ट हैं ये आपको ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी इलाके में दिखाई देंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो। इसके अलावा एक मैप पर और, और इनकी लोकेशन देख लेते हैं बढ़िया सी, ठीक है। चलो यहाँ पे देख लो आप इसको। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो चलिए इसमें भी डेजर्ट आपके दिखाए गए हैं। जैसे यहाँ पर देखो ये है सिम्पसन डेजर्ट, ये है तनामी डेजर्ट, ये है ग्रेट सैंडी, ये है गिब्सन और ये है ग्रेट विक्टोरिया, ठीक है। तो ये जो आप देख रहे हैं ना डेजर्ट, इन सब में जो सबसे बड़ा है ये है ग्रेट विक्टोरियन, ठीक है। इसमें जो है बेसिन भी है, उनको हम आगे देखेंगे, है ना। <clears throat> और जो मैंने आपको बताया था ऑस्ट्रेलिया की सबसे लंबी नदी, तो यहाँ पर आप देख लो, है ना, ये, ये आ रही है मर्रे और ये है डार्लिंग, ठीक है। तो ये यहाँ से होकर के बह रही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। आगे देखो, आगे है उलरू या आयर्स रॉक। यह मध्य ऑस्ट्रेलिया में बलुआ पत्थर की एक बड़ी चट्टान है। उलरू दिन और वर्ष के अलग-अलग समय पर रंग बदलने के लिए उल्लेखनीय है, ध्यान रखना। रंग बदलने वाली आयर्स रॉक कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया में है।
इसके अलावा आगे है पिलबारा क्षेत्र। ये क्या है? पिलबारा पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के उत्तर में एक बड़ा सूखा कम आबादी वाला क्षेत्र है। यह अपने खनिज भंडार विशेषकर लौह अयस्क के लिए जाना जाता है। तो ध्यान रखना, पिलबरा लौह अयस्क क्षेत्र कहाँ पर है? आप आंसर करेंगे ऑस्ट्रेलिया में। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे किम्बरले पठार, पेपर में इतनी बार आया है ये ये क्वेश्चन कि मैं आपको क्या ही बताऊं, बहुत बार पूछा जा चुका है किम्बरले का पठार कहाँ पर है, किस चीज़ के लिए फेमस है। देखो किम्बरले का पठार कहाँ पर है, ऑब्वियस बात है ऑस्ट्रेलिया में है। अर्गाइल डायमंड खदान पूर्वी किम्बरले में स्थित है। यह खदान विश्व में हीरे के सबसे बड़े उत्पादक खदानों में से एक के रूप में जानी जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इस मैप पर आप देख लो, मैं आपको दिखाता हूँ किम्बरले कहाँ पर है। देखो अभी जो ऊपर हमने पढ़ा था ना उलरू रॉक या आयर्स रॉक, वो ये रही, ध्यान रखना इसकी लोकेशन मध्य ऑस्ट्रेलिया में है। अच्छा किम्बरले कहाँ पर है, तो किम्बरले भी देख लो भैया, ये रहा किम्बरले, ये है किम्बरले प्लेटू यानी किम्बरले आपका पठार, ठीक है। और ये है पिलबारा रीजन, ठीक है, जो अभी हमने ऊपर देखा था ना, ये है पिलबारा रीजन, ठीक है। तो दोनों ही इंपॉर्टेंट है। देखिए पिलबारा रीजन जो है वो लॉ के लिए फेमस है और किम्बरले जैसे इसके ऊपर है तो किम्बरले जो है हीरे की एक खदान है, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख लो तो एक चीज़ और हमें यहाँ पे इंपॉर्टेंट दिख रही है, वो है बास जल संधि। तो बास जल संधि कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया के बीच में, ठीक है। यहाँ पर अगर आप ध्यान दोगे तो ये आपको दिखाई देगा, ये है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। चलिए ये सब आपको पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। अब जब हम पढ़ते हैं ना ऑस्ट्रेलिया, जब हम पढ़ते हैं ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप पढ़ते हैं, तो एक्चुअल में महाद्वीप का नाम ऑस्ट्रेलिया नहीं है, महाद्वीप का नाम है साथियों ओशेनिया, ध्यान रखना। ऑस्ट्रेलिया तो हमेशा बोल देते हैं जनरली, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ओशेनिया महाद्वीप का सबसे बड़ा देश है, तो इस वजह से ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप बोल देते हैं, बट एक्चुअल में ऑफिशियली इसका नाम जो है वो क्या है, ओशेनिया है। अब ओशेनिया में चार आपके क्षेत्र आते हैं जिनके नाम याद रखेंगे। पहला है ऑस्ट्रेलेशिया, ऑस्ट्रेलेशिया का मतलब हो गया ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। दूसरा है मेलानेशिया, तीसरा है माइक्रोनेशिया और चौथा है पॉलिनेशिया, ठीक है। तो इन चारों को मिलाकर के बनता है हमारा ओशेनिया, याद रखेंगे। चलिए आगे देखते हैं साथियों, तो इस मैप पर आप आसानी से देख पाओगे कि अभी जो हमने हिस्से देखे थे ओशेनिया के, वो कहाँ कहाँ पर मौजूद हैं। जैसे ये आप देखो, ये है माइक्रोनेशिया, ये आपको मिलेगा पॉलिनेशिया, ये मिलेगा मेलानेशिया और ये हो गया हमारा ऑस्ट्रेलिया और ये हो गया न्यूजीलैंड। इन्हीं चारों को तो मिलाकर के ओशेनिया बनता है, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। माइक्रोनेशिया, पॉलिनेशिया, मेलानेशिया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, इनको मिलाकर के बनता है हमारा ओशेनिया द्वीप, मतलब ओशेनिया महाद्वीप, ठीक है। अब एक एक करके इनके बारे में भी बात कर लेते हैं। देखो सबसे पहला है मेलानेशिया। मेलानेशिया न्यू गिनी द्वीप से टोंगा तक फैला हुआ है। इस क्षेत्र में Fiji, Vanuatu, Solomon Island, Papua New Guinea के स्वतंत्र देशों के साथ न्यू कैलेडोनिया, ठीक है, या इंडोनेशिया के कुछ भाग सम्मिलित हैं। मैप पर कहाँ पर है तो आप देख लो, बिल्कुल आपको प्रॉपर दिखाई देगा। ये आप देखेंगे ये है मेलानेशिया, ये रहा, ये रहा। अच्छा, कौन कौन से एरिया इसमें देख रहे हैं आप लोग, तो देख लो ये कौन कौन से दिखेंगे। ये हो गया भैया सोलो, थोड़ा जूम कर लेते हैं, चलो मेलानेशिया को देख लो कौन कौन से एरिया दिख रहे हैं। देखो ये हो गया सोलोमन आइलैंड, ठीक है, ये रहा, ये हो गया न्यू कैलेडोनिया, ये हो गया हमारा फिजी, ऊपर हो गया वनुआतु, ठीक है, इधर हो गया न्यू गिनी, ठीक। और ये ये जो है आपका, ये है पूरा हमारा मेलानेशिया, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिजी की थोड़ा सा बात कर लेते हैं, तो चलिए देखते हैं। चलिए, अंग्रेजों ने अठारह सौ चौहत्तर में फिजी कॉलोनी की स्थापना की और 19वीं सदी के अंत में ब्रिटिशों ने गन्ने के खेत में काम करने के लिए भारत से गिरमिटिया मजदूरों को आयात किया। अंग्रेजों ने 1970 में फिजी को स्वतंत्रता प्रदान की। फिजी की आबादी ज़्यादातर देशी यानी मूल फिजी की, फिजियन चौवन परसेंट, इंडो फिजियन अड़तीस दशमलव एक से अड़तीस दशमलव एक परसेंट से मिलकर के बनी है। मूल निवासी फिजियन समुदाय जो मूल रूप से फिजी के निवासी हैं और इंडो फिजियन समुदाय के बीच अक्सर संबंध तनावपूर्ण रहे हैं। ठीक है साथियों, तो ये थोड़ा सा हमने बात की आज के इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ इस छोटे से वीडियो में आपको महत्वपूर्ण जानकारी मिली होगी। इसी प्रकार के छोटे-छोटे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए साथियों। और आप इस अगर पीडीएफ को प्राप्त करना चाहते हैं साथियों, इस पीडीएफ को लेना चाहते हैं तो इन दिए गए नंबर्स पर कॉल करके आप हमसे जुड़ सकते हैं और इस पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।